देखिए जैसा आप बता रहे हो इतने दिन बाद आया हम सब को पता है कि जो है 25 मार से देजबर में लोगडाउन शुरू हुआ और एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते मेरा भी फर्ष बनता है उस लोगडाउन का मैं पूरी इमानदारी से पालन करना उसका पालन किया और आज जब पहली फ्लाइट जो है बाद रोगना के लिए चली पहले दिन पहले फ्लाइट में बैट करके मैं अपने छेत्र में आया हूं एक बात में और भी आपको यह कहना चाहता हूं यह समय ऐसा नहीं था कि हम छेत्र में भूबें केंपेनिंग करें या लोगों से गले मिले या लोगों से हाथ मिलाए यह एक कठिन समय था जिसको हमने अपने घर में रहते हुए अपने कारले में रहते हुए अपने जो भी स्थाने वहां रहते हुए लोगों की ज्यादा से ज्यादा से शेवा करें यह वो छड़ था और उसको मैंने पूरी इमानदारी से, पिछले दो मेने से, मैं और मेरा कारल है, हम दिन में भी अलट रहे, राद भर भी अलट रहे, और जितनी सेवा हो सकती है, हमने हमारी जनता की और देश भर के अनेक लोगों की की, और आज पहली बार, इस लोगडाउन के बात मैं आपके सामने आया हूँ, सबसे पहले तो मैं बदाई देना चाहता हूँ, यहां का प्रसाशन का, पुलिस के लोग जो दिन रात लगे हुए हैं, हमारे जो मीडिया के साथ ही है, इतना जोखिम उठाते हुए भी सच्चाई को दिखाने के लिए, जो कठूरता से आप लगे रहे हैं, आप भी बदाई के पातरे हैं, हमारे जो हेल्थ के वारियर हैं, हमारे डॉक्टर हैं, नर्सेस हैं, बहुत सारे जो एंजी ओ, क्लब, संस्ता हैं, जो दिन रात एक करकी लोगों की, गरीब लोगों की सेवा में लग गएं, और अब दीरे दीरे लोगडाउन खुल रहा है, लेकिन कोरोना आज खतम नहीं हो रहा है, कोरोना हमारे जीवन में काफी लंबे समय तक रह सकती है, जब तक इसका कोई इलाज न ढूना जाए, तब तक के लिए, हम लोगों को डराई भी नहीं, देखे हाट में दिल लेने की बहुत आवशक्ता है, जो छोटी-छोटी बाते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का फोलो करें, हाथ बार-बार भोते रहें, और अनावशक जो है, हम घर से बाहर ना निकले, मुझे लगता है, ये तीन-चार बाते सब को पता है, अगर उतना फोलो करेंगे, तो हम कोर संति का रोल को लेके क्या कहेंगे, जैसे एक तरफ तो कोरोना है, दूस्ता तरफ साइक्लोन है, और वर्कर भी है, जो माइगरेंट वर्कर भी है, जो मैं चाहता नहीं था, इसका जवाब आज ही दूँ, मैं तो लोग सब जो है, हमारे दोस्तों को लगेगा, जो बागरु कि इसका जो घेराई को मापने में पशीम बंगाल की सरकार नाकाम रही है, और सबसे ज़्यादा द्रेट पशीम बंगाल की है, और पशीम बंगाल देव वन से जो है, ऐसा लग रहा था, जैसे हियाँ पे तेवार मनाया जा रहा हो, जो योई सोसल डिस्टेंशिन नहीं, को पुले आम जो है बजारों में घुंब रहे तो कोरणा को रोकने में पूरी तरह फेल हुए देखिया हम नौर्थीस से लगता हुआ इलाका है हमारा पूरा नौर्थीस से रहे और हम भी काफी हट तक से रह सकते थे लेकिन सरकार की लापरवाई के कारण हमारे को जो है आज य पर स्रमिक हमारे विद्यार्थी जो इलाज कराने के लिए लोग भार गए उनको लाने में किसी भी तरह का कोई प्रावदान जो है बंगाल की सरकार ने नहीं किया बार-बार केंद्रे से डंडा पड़ा तब जाकर के कुछ ट्रेने अभी आ रही है अब ये फ्लाइट भी आप देखो सब जगह देशबर में 25 तारीक से चालू हुआ नागरिक की सुविदा के लिए लेकिन पशिम बंगाल ने उसे भी मना कर दिया तो यहां भी फेले तीसरी बात जो अलफान जो तुफान आया हम सब को पता है टेलिवीजर में हम सब ने भी देखा आपने भी और नहीं किये और आज मुझे बड़ा दुख के साथ कहना पड़ता है कि भारतिय सेना की आर्मी साड़े 300 जो है जवान आज कलकत्ता महानगर इलाके में पेड़ काटने के काम में लगे हुए हैं आप अंदाजा लगा सकते हैं आर्मी होनी चीए दुर्गम इस्तान के लिए ज तो इससे आप अंदाज लगा सकते हैं कि यहां की सरकार जो है किस तरह से जो है जर्मराई हुई है इतना ही नहीं देखिए परदान मत्री जी को ममतादी जी ने जैसे ही का 24 गंटे के अंदर में वो खुद आए उन्होंने इलाके का ब्रहमन किया और तुरं जो है हजार करो क्या क्या चाहेंगे आप लोग ममता जी जैसे कि क्या कहेंगे देखे एक बात तो यह सपश्ट हो गई कल ममता दीदी ने हम समने टूइट देखा प्राइम निस्टर को उन्हों ने टूइट किया, उन्हें ने साप साप सब्दों में ये घ्रे दिया है कि पश्शिम बंगाल हम से जो है नई समल रहा है आप आईए आप इंटर्फेर करिये और समालिये तो ये बात इस पस्ट है कि ममता दिदी ये समझ गई है कि ना दुट्वित को रोकने में कामयाब रही, नहीं स्तुपान को रोकने में कामयाब हुई, इस वज़े से उन्होंने अपने हाथ फड़े कर दिये, लेकिन ये सरकार जनता द्वारा चुनिवी सरकार है, और भारिती जनता पार्टी हमारी पार्टी सम्विदान को मानती है, इसलिए हम कोई ऐसा काम नहीं करेंगे इस सरकार को हमारी तरफ से पूरी पास साल की छूट रहेगी वो अपने सरकार समाले लेकिन इतना तैह है दो अजार इंटिस में की एमसी का जाना पूरी तरफ तैह है तो आप आए आपको क्या स्टेट गर्मन के तरफ से कुछ कहा गया देखिए मैं बता देओ जो भी यहां का हेल्फ को प्रोटोकोल होगा उसको मैं फोलो कर दो 14 देखिए अगर सब के लिए जरूली होगा मैं मेरे लिए भी होना चाहिए मैं करूंगा कुछ दिन सिलिकुडी रहूंगा कुछ दिन दार्जिलिंग अपने घर पे रहूंगा पहली बात तुमसरी बात ठीए ऐसा खटीन समय में जब जन प्रतिनिती अपने लोगों से नह जिसको मम्ता दिती बिठाती है उसके दारा जो है यह लोगों के साथ अन्या है जब आप दिली में थे और सिलिकुडी में आपका जगह जगह पे पोस्टर लगावा था जहां वह लिखा गया तो इस पर आप क्या कहना चाहिए देखिए यह नोटन की है थी अमसी की और उन उनको यह बात तो सपस्थ है कि उनको भाज़पा से भ्य है और मैं तो उनसे प्रशन पूछता हूं मैं तो दिल्ली में रहके अपनी सेवा दे रहा था यहीं पर हमारे तीन सांसत है और बिल्कुल बगल में हमारे जलपाईगुडी के सांसत और अलिपूर्द्वार के जोन देखिए जितनी खामिया है वो सब उजाकर हो चुकी है और इनको सिरी पॉलिटिक्स करना आता है मैं अगर यह इमानदारी से जन्ता की सेवा करते तो आज देखिए आज हमारे लिए बड़ा दुख का विशह यह है कि पूरे नौर्थ बंगाल के अंदर में एक भी सरकारी की अस्पिताल नहीं है जो हम कोरणा पेशिंट की इलाज कर सेके ऐसी अवस्ता क्यों है क्या हम आज तक जो है को भी का ही इंतजार खर रहे थे साधारान तोर पर भी जन्ता बिमार होती है उसके लिए आज तक हमने कुछ किया ही नहीं तो यह बात स्पर्स होती है कि इनको स कि अपिक्स में रहते हुए पैसा कमाना है इसके अलावा इनका और कोई भी उद्धिसर नहीं है तो आपना अगे का प्लान का है कि अभी जैसा भी एल्थ का प्रोटोकॉल होगा वो मेरे पे भी लाहू होगा और मैं अपने डीम से भी बात करूंगा डाजिलिके डीम से तो